हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज से हम राजस्थान बोर्ड की कक्षा 10 की गणित विषय की वर्कबुक की क्लासेस शुरू कर रहे हैं, जो आपके लिए राजस्थान बोर्ड के द्वारा जारी की गई है। इन सभी वर्कशीट को आपको अच्छे से तैयार करना है और उम्मीद करता हूँ ये सारी वर्कशीट आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगी। तो इस कड़ी में आज हम बात कर रहे हैं आपके कक्षा 10 गणित विषय की वर्कबुक 2023-24 के पूर्व परख पत्र की, यानी कि वर्कशीट से पहले जो आपकी तैयारी से संबंधित कुछ प्रश्न दिए गए हैं कि भाई आपकी तैयारी कैसी है और आपका जो लेवल है वो किस तरह का है, इस पर आधारित कुछ प्रश्न दिए गए हैं। तो आज हम पूर्व परख पत्र को सॉल्व करना सीखेंगे। किसे सॉल्व करना सीखेंगे? पूर्व परख पत्र को सॉल्व करना सीखेंगे। आप सबसे मुझे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है, ताकि उन सभी तक ये जानकारी पहुँच सके और वो भी इन वर्कबुक की क्लासेस को घर बैठे आसानी से पढ़ सके। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखो, पहला प्रश्न दिया गया है, अंडरवुड एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच का मान क्या होगा? अंडरवुड एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच का मान क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा बारह दशमलव पाँच। कितना होगा? बारह दशमलव पाँच। अब ये आया कैसे, उसको हम समझते हैं। तो देखें इसका वर्गमूल का मान हम कैसे निकालेंगे। तो वर्गमूल का मान निकालने के लिए हम पहले इसे एक साधारण संख्या के रूप में बदल देते हैं। तो हम कितना लिखते हैं, एक सौ छप्पन और ये कितना लिख लेते हैं, पच्चीस। ठीक है, दशमलव को बीच में से हटा देते हैं। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको एक ऐसे सीधी लाइन खींच देनी है। क्या करनी है, एक ऐसे सीधी लाइन खींच देनी है। ठीक, अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले तो कितने अंक है, पांच अंक है। तो यहाँ पर हम आगे क्या लगा देंगे, जीरो। अब हम क्या करेंगे, दो दो का जोड़ा बनाएंगे। इस दो का जोड़ा ये बन गया, इस दो का जोड़ा ये बन गया और इस दो का जोड़ा ये बन गया। कितने जोड़े बन गए, तीन। यानी इसका जो उत्तर आएगा वो कितने अंकों का आएगा, तीन अंकों का आएगा। कितने अंकों का आएगा, तीन अंकों का इसका उत्तर आएगा। ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, जितने जोड़े बनेंगे उतने ही आपका उत्तर आएगा। अब देखो जो एक है, एक किसके वर्ग के पास में होता है, एक के वर्ग में। तो यहाँ पर भी हम एक लिख देंगे, यहाँ पर भी क्या लिख देंगे, एक लिख देंगे, क्योंकि भाई जो एक का वर्ग है वो किसके पास होता है, एक के वर्ग के पास ही होता है। अब हम क्या करेंगे, एक का एक से गुणा करेंगे। तो एक का एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, एक। एक में से एक गया तो जीरो। अब हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर हमने लिखा है इसी को यहाँ पर जोड़ के लिखेंगे। तो एक प्लस एक कितना हो जाएगा, दो। और यहाँ पर क्या बनाएंगे, एक खाली स्थान बनाएंगे। ऊपर से हम कितने अंक उतारेंगे, दो अंक। कितना आ जाएगा, छप्पन।
कितना आ जाएगा? छप्पन। अब देखो हमें दो का इससे गुणा करना है कि ये छप्पन के पास पहुँच जाए, तो हम किससे गुणा करेंगे? दो से। तो यहाँ पर भी हमने दो लिखा, यहाँ पर भी कितना लिखा? दो। बाईस का गुणा दो से करेंगे कितना आ जाएगा? चौवालीस। कितना आ जाएगा बच्चों? बाईस का गुणा जब हम दो से करेंगे तो चौवालीस। देखो छह में से चार गया तो दो, पाँच में से चार गया तो एक, ऊपर से दो अंक उतारेंगे कितना हो जाएगा? पच्चीस। यहाँ पर देखो बाईस प्लस ये हमने कितना उतारा था? दो, कितना हो गया? चौबीस। यहाँ पर क्या बनाएंगे? एक खाली स्थान बना देंगे। अब देखो यहाँ पर हमें ऐसा अंक लिखना है कि इसके पास पहुंच जाए, तो हम यहाँ पर किससे गुणा करेंगे? पाँच से। दो सौ पैंतालीस का गुणा किससे करेंगे? पाँच से। तो यहाँ पर भी हम क्या उतार देंगे? पाँच उतार देंगे। ठीक है, दो सौ पैंतालीस का गुणा पाँच से करेंगे तो कितना आ जाएगा? बारह सौ पच्चीस आ जाएगा। और बारह सौ पच्चीस में से बारह सौ पच्चीस जाएगा तो कितना आ जाएगा? जीरो। यहाँ पर देखो, यहाँ पर यहाँ पर देखो पॉइंट के बाद दो अंक थे, तो वर्गमूल में पॉइंट के बाद कितना अंक होगा? एक अंक होगा। तो यानी कि अंडरवुड एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच का जो मान है वो किसके बराबर होगा? बारह पॉइंट पाँच के बराबर होगा। किसके बराबर होगा? बारह दशमलव पाँच के बराबर होगा। ठीक, ये था आपका प्रश्न संख्या एक। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या कौन सी है? तो इनमें से एक तो पाई और बाईस बट्टा सात दोनों का मान एक ही होता है, पाई कह लो या बाईस बट्टा सात कह लो, तो अ और ब दोनों क्या है? अ और ब दोनों ही आपकी अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या होती क्या है? ऐसी संख्या है जिन्हें p बटा q के रूप में व्यक्त नहीं किया जा सकता है, उन्हें हम कहते हैं अपरिमेय संख्या। या साधारण भाषा में कहे तो ऐसी संख्या जिन्हें हम अंश और हर के रूप में नहीं लिख सकते हैं उन्हें कहते हैं अपरिमेय संख्या। वही परिमेय संख्या किसे कहते हैं? ऐसी संख्या जिन्हें हम p बटा q यानी अंश और हर के रूप में लिख सकते हैं, और शर्त यह है कि q का मान हर का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। ऐसी संख्याओं को हम क्या कहते हैं? परिमेय संख्या। जैसे यहाँ पर देखो ये एक बटा दो कैसी संख्या है, यहाँ पर जो एक बटा दो है ये आपकी परिमेय संख्या है, क्योंकि इसको हमने किस रूप में लिखा है? P बटा क्यू के रूप में, अंश और हर के रूप में लिखा है, और जो Q है Q का मान जीरो के बराबर भी नहीं है, तो ये कौन सी संख्या है? आपकी परिमेय संख्या है। आगे देखो प्रश्न संख्या तीन, बहुपद में x की घात तीन माइनस दो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स में शून्यांकों की संख्या कितनी होगी? तो आपको हमेशा याद रखना है कि शून्यांकों की संख्या चर पद की अधिकतम घात के बराबर होगी। कितनी होगी? चर पद की अधिकतम घात के बराबर। किसी भी बहुपद में जो शून्यांक है उसकी संख्या चर पद की अधिकतम घात के बराबर होगी। ठीक है, चर पद की अधिकतम घात के बराबर होगी शून्यांक की संख्या। तो यहाँ पर चर पद क्या है? X। X की अधिकतम घात कितनी है? तीन है। तो यहाँ पर शून्यांकों की संख्या भी कितनी होगी? तीन होगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या चार।
दो समीकरण दिए हुए हैं, x plus Y बराबर चार और x minus Y बराबर दो, तो x का मान कितना होगा वो आपको बताना है। तो देखो एक समीकरण है x plus Y बराबर चार, दूसरा है x minus Y बराबर दो, दोनों को क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। तो देखो x और x कितना हो गया, टू एक्स, y से y क्या हो गया, कैंसिल हो गया, चार और दो कितना हो गया, छः। तो x का मान कितना आ जाएगा, x का मान आ जाएगा आपका तीन, कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा आपका x का मान। आगे देखो प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित में से कौन सा कथन द्विघात समीकरण का है? तो द्विघात समीकरण का जो कथन है वो है आपका कथन नंबर दो, कि एक द्विघात समीकरण का रूप क्या होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, जहां पर ए बी और सी क्या है, आपकी वास्तविक संख्या है, आर का मतलब क्या है, रियल नंबर, वास्तविक संख्या, और जो ए है, ए का मान कभी भी जीरो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यदि ए का मान जीरो हो गया तो ये द्विघात समीकरण ही नहीं रहेगा। तो द्विघात समीकरण की जो उचित स्थिति है वो है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, जहां ए बी और सी क्या है, वास्तविक संख्या है, और ए का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा। आगे बात करें प्रश्न संख्या छह, किसी समांतर श्रेणी में अंतिम से एनवा पद ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो किसी भी समांतर श्रेणी में यदि हमें अंत से एनवा पद ज्ञात करना है तो उसका सूत्र होगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस डी। क्या सूत्र होगा आपका, सूत्र होगा ए एन बराबर L plus N minus one गुणा माइनस डी। अगर आप ऐसे नहीं लिखना चाहते हैं तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ए एन बराबर L minus N minus one गुणा डी, ये भी सही है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है आपका वो सही है, केवल आपको डी के आगे क्या लगा देना है, माइनस लगा देना है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात, दिए गए चित्र में जो डीई भुजा है वो बीसी के क्या है, समांतर है। ठीक है, कौन सी भुजा, डीई भुजा, ये बीसी भुजा के कैसी है, समांतर है। एडी भुजा का मान कितना है, एडी भुजा का मान दिया हुआ है एक दशमलव आठ सेंटीमीटर, बीडी का कितना दिया हुआ है, तीन दशमलव छह सेंटीमीटर, एई कितना है, दो सेंटीमीटर। आपको क्या निकालना है, ई सी। ठीक है, तो देखो कैसे निकालेंगे, एडी भुजा बटे में आपकी डीबी भुजा बराबर किसके होगी, ए ई भुजा बटे में आपकी ई सी भुजा। एडी भुजा का मान कितना है, 1.8, डीबी का कितना है, 3.6, ए ई का कितना है, ए ई का है दो। हमें किसका निकालना है, ई सी का निकालना है। तो देखो 1.8 से 3.6 कितनी बार कटेगा, दो बार, तो एक बट्टा दो बराबर दो बट्टे में ई सी, ई सी का गुणा एक से होगा तो कितना हो जाएगा ई सी, दो का गुणा दो से होगा तो कितना होगा, चार सेंटीमीटर। इसका मान कितना आ जाएगा, चार सेंटीमीटर।
आठवां प्रश्न है, कौन सी भुजा इसमें से समांतर है? इनमें से कौन सी भुजा समांतर है वो आपको बताना है। तो इनमें से देखो जो बीसी भुजा है वो किसके समांतर है? ईडी भुजा के समांतर है। तो बीसी भुजा आपकी ईडी भुजा के समांतर है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नौ, वृत्त पर स्थित किसी बिंदु से कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है? तो अगर वृत्त पे कोई बिंदु स्थित है तो वहां से स्पर्श रेखाओं की जो संख्या है वो कितनी खींची जा सकती है? केवल और केवल दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। देखो जैसे मैंने ये वृत्त बना दिया, यहाँ पर मैंने एक बिंदु ले लिया, तो यहाँ से वृत्त पर स्पर्श रेखा हम कितनी खींच सकते हैं? केवल और केवल दो स्पर्श रेखा ही खींच सकते हैं। अगला प्रश्न संख्या दस, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र से पांच सेंटीमीटर दूरी पर स्थित बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी होगी? तो कितनी होगी? चार सेंटीमीटर। कैसे ज्ञात करेंगे? जैसे मैंने ये एक वृत्त बना दिया, क्या बना दिया? एक वृत्त बना दिया। इस वृत्त की त्रिज्या कितनी है? तीन सेंटीमीटर। ये होगी इसकी त्रिज्या तीन सेंटीमीटर। फिर क्या बोल रहा है? वृत्त के केंद्र से पांच सेंटीमीटर की दूरी पर क्या है? एक बिंदु है। पांच सेंटीमीटर की दूरी पर हमने एक बिंदु ले लिया, ये वाला। की दूरी कितनी है? पांच सेंटीमीटर। अब हमें ये वाली दूरी निकालनी है, ठीक है। तो देखो पाइथागोरस यहाँ पर प्रमेय लगाएंगे तो 25 माइनस नौ कितना हो जाएगा? 16। और 16 किसका वर्ग होता है? 16 वर्ग होता है चार का। कौन सी प्रमेय लगाएंगे? पाइथागोरस प्रमेय, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो स्पर्श रेखा की लंबाई है वो कितनी आ जाएगी? चार सेंटीमीटर। आगे प्रश्न संख्या ग्यारह, मूल बिंदु से बिंदु x और y की दूरी कितनी होगी? तो मूल बिंदु से बिंदु x और y की जो दूरी है वो होगी under root x square plus y square. अगला प्रश्न संख्या बारह, बिंदु दो और तीन से x अक्ष की दूरी कितनी है? तो जो y अक्ष की दूरी होगी वही क्या होगी? X अक्ष से दूरी होगी। तो y अक्ष की दूरी कितनी है? तीन। तो यही क्या होगी? X अक्ष से दूरी होगी आपकी तीन। अगला है प्रश्न संख्या तेरह, वह बिंदु ज्ञात करो जो बिंदु दो कॉमा माइनस पांच और माइनस दो कॉमा नौ से कैसा है? समदूरस्थ है। तो उस बिंदु का मान कितना आएगा? माइनस सात कॉमा जीरो। देखो कैसे ज्ञात करेंगे, हल करके मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ये हम कैसे हल करेंगे। तो देखो हमारे सामने दो बिंदु दिए हुए हैं, पहले उन बिंदुओं को हम लिख लेते हैं। ये समझ लीजिए कोई रेखा है, यहाँ पर दो बिंदु है, एक बिंदु हमने दे दिया Q, इसका मान है दो और माइनस पाँच। दूसरा दिया हुआ है समझ लीजिए R, इसका मान है माइनस दो और नौ। यहाँ पर बिंदु ले लेते हैं P, इसका मान है x और जीरो, क्योंकि हमें x अक्ष से दूरी ज्ञात करनी है तो y का मान कितना मान लेंगे? जीरो। अब हमें क्या सिद्ध करके बताना है, यहाँ पर हमें बताना है कि PQ का मान PR के क्या है? बराबर है, ये हमें बताना है। तो हम क्या करेंगे, दूरी का सूत्र लगाएंगे। दूरी का सूत्र देखो कैसे लगा देंगे।
अंडरवुड, ठीक है, दो माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस माइनस पाँच माइनस ज़ीरो का स्क्वायर बराबर अंडरवुड यहाँ पर माइनस दो माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस नौ माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर से वर्ग हट जाएगा तो यहाँ पर बच जाएगा दो माइनस एक्स का स्क्वायर जब हम दोनों भाग में वर्ग करेंगे, और इधर क्या बचेगा माइनस पाँच का वर्ग, फिर इधर कितना बच जाएगा माइनस दो माइनस एक्स का वर्ग प्लस नौ का वर्ग, दोनों तरफ से हमने अंडरवुड को हटा दिया। अब देखो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर कितना होगा, ए स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार माइनस आपका four x plus x square, और पाँच का वर्ग कितना हो जाएगा पच्चीस। फिर ए माइनस बी का वर्ग चार प्लस चार एक्स प्लस एक्स स्क्वायर और नौ का वर्ग कितना हो जाएगा इक्यासी, ठीक है। इन दोनों भाग को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास देखो कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा कट जाएगा, यहाँ पर देखो चार से चार कट जाएगा, ये चार इधर आ जाएगा या उस तरफ भेज दो इसको, तो यहाँ पर देखो पच्चीस माइनस इक्यासी कितना आ जाएगा माइनस का छप्पन, और ये आ जाएगा चार एक्स और चार एक्स आठ एक्स, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा माइनस सात। तो उस पी बिंदु के निर्देशांक क्या आ जाएंगे, पी बिंदु के निर्देशांक आ जाएंगे माइनस सात और जीरो, ठीक है। और दूरी का सूत्र क्या होता है आप सबको पता है, d बराबर होता है आपका x square x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ये होता है आपकी दूरी का सूत्र, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या था, माइनस सात और जीरो। आगे बढ़ते हैं, टू टेन स्क्वायर थर्टी का मान कितना होगा, तो टेन तीस का मान कितना होता है एक बट्टे अंडरवुड तीन, तो हम क्या करेंगे, हम कर देंगे दो गुणा, कितना करेंगे दो गुणा एक बट्टे में अंडरवुड तीन का क्या करना है आपको वर्ग करना है, तो कितना हो जाएगा दो गुणा एक बट्टा तीन, तो उत्तर कितना आ जाएगा दो बट्टा तीन, कितना उत्तर आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा आपका दो बट्टा तीन। पंद्रहवा, एक मीनार की ऊंचाई उसकी परछाई के क्या है बराबर है, तो फिर वहां पर उन्नयन कोण कितना होगा, तो देखिए इसका उत्तर आएगा पैंतालीस डिग्री। हम सॉल्व करके भी बता देते हैं कि इसका उत्तर कितना आएगा। अब देखो हम कोई क्या करते हैं, एक मीनार मान लेते हैं, इधर मैं लिख लेता हूँ, समझ लीजिए आपकी मीनार है, यहाँ पर हम इसकी परछाई बना देते हैं।
ठीक है, अब देखो ये मीनार का नाम दे देते हैं ए, बी और सी। ये क्या है आपकी मीनार है और ये इसकी ऊंचाई भी एक्स है और परछाई भी कितनी है, एक्स है। ये क्या है, इसकी ऊंचाई है क्योंकि दोनों बराबर है, और ये क्या है, इसकी परछाई है, दोनों क्या दी हुई है, बराबर दी हुई है। तो यहाँ पर देखो हमारे पास क्या है, लंब है और आधार है, तो हम क्या लगा देंगे, टेन थीटा। टेन थीटा बराबर लंब है ए बी, आधार कितना है बी सी, तो टेन थीटा ए बी कितना है एक्स, बी सी कितना है एक्स, तो टेन थीटा बराबर कितना आ जाएगा एक। एक किसका मान होता है, एक मान होता है टेन पैंतालीस का, किसका होता है टेन पैंतालीस डिग्री का, तो टेन से टेन कट जाएगा, थीटा बराबर कितना आ जाएगा आपका पैंतालीस डिग्री, कितना आ जाएगा, थीटा बराबर आ जाएगा आपका पैंतालीस डिग्री। ठीक है, तो इसका उत्तर कितना था, पैंतालीस डिग्री। सोलवा, अलिप वर्ष में विनीता का जन्मदिन सोमवार को होने की प्रायिकता क्या होगी? कौन सा वर्ष है, अलिप वर्ष। अलिप वर्ष के अंदर जो विनीता का जन्मदिन है वो सोमवार को होने की प्रायिकता कितनी होगी? तो वो होगी आपकी दो बट्टा सात। कितनी होगी, दो बट्टा सात होगी। अगला अठारहवां प्रश्न, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल कितना होता है? तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री। उन्नीसवा, दो तीन चार पाँच छह का माध्य क्या होगा? तो सबको जोड़ दो, सबका जोड़ कितनी आ रही है, बीस, और राशियों की संख्या कितनी है, राशियों की संख्या है पांच, बीस में पांच का भाग दोगे कितना आएगा, चार। राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। अगला बीसवा, उस प्रेक्षण का मान जिसकी बारंबारता सबसे अधिक होती है क्या कहलाता है? वो आंकड़ों का बहुलक कहलाता है। क्या कहलाता है? आपके आंकड़ों का बहुलक कहलाता है। तो इस तरह हमने आपके पूर्व परख पत्र के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।